केंद्रीय बोर्ड की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन उन बच्चों के लिए है जो केंद्रीय विद्यालयों में पढ़ाई करते हैं। तो चलो इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा है उसको पढ़ लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। CBSE Board Exam 2021-22 केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नए सत्र शैक्षणिक सत्र के लिए 2021-22 के लिए पैटर्न जारी कर दिया है। इस बार पैटर्न में कई अहम बदलाव भी किए गए हैं। सीबीएसई की ओर से जारी स्पेशल असेसमेंट स्कीम के अनुसार इस शैक्षणिक सत्र में दो बार परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। दोनों टर्म की परीक्षा के आधार पर मार्कशीट तैयार की जाएगी। सीबीएसई इस माह तक पूरे पाठ्यक्रम का नोटिफिकेशन जारी करेगा। सीबीएसई के निर्देशक जोसेफ इमैनुएल द्वारा जारी सरकारी आदेश के अनुसार शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए पाठ्यक्रम को युक्ति संगत तरीके से दो टर्म में बांटा जाएगा। इसके लिए विषयों के विशेषज्ञों की सहायता ली जाएगी। इस तरह से होगा सिलेबस। तो सिलेबस के पैटर्न आपको बताया गया है, यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं उसको भी। सीबीएसई ने यह भी कहा है कि नौवीं और 10वीं के लिए इंटरनल असेसमेंट में तीन पीरियोडिक टेस्ट्स, पोर्टफोलियो और प्रैक्टिकल वर्क शामिल किए जाएंगे, जबकि 11वीं और 12वीं के इंटरनल असेसमेंट में unit test, practical test, project projects भी शामिल किया जाना तय है। बोर्ड के बोर्ड ने स्कूलों से छात्रों की प्रोफाइल तैयार करने को कहा है। सर्कुलर के अनुसार स्कूल साल भर स्कूल साल भर किए गए सभी असेसमेंट के लिए छात्रों की प्रोफाइल तैयार करेगी और इसका डिजिटल फॉर्मेट बनाएगी। अब जो नए पैटर्न हैं उसमें जो खास पांच बातें हैं उसको भी मैं यहाँ पे पढ़ के बता देता हूँ। पहला है, पहले टर्म की पहले टर्म की परीक्षा नवंबर दिसंबर 2021 में होगी, जबकि दूसरे टर्म की परीक्षा 2022 में होगी। दूसरा है, प्रत्येक टर्म की करीब 50-50 फीसदी सिलेबस को कवर किया जाएगा। तीसरा पॉइंट है, परीक्षाओं में बहुविकल्पी वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। ये एमसीक्यू, घटना आधारित और अन्य प्रकार के हो सकते हैं। पहले टर्म की परीक्षा का समय 90 मिनट और दूसरे टर्म की परीक्षा दो घंटे की होगी। पांचवा जो पॉइंट है वो है, कोरोना की स्थिति में दूसरे टर्म की भी परीक्षा 90 मिनट की होगी। अगर कोरोना की स्थिति अगर गंभीर हो जाता है तब जो दूसरे टर्म की परीक्षा जो दो घंटे का है उसको भी 90 मिनट का कर दिया जाएगा। ठीक है, कब? जब कोरोना जब फिर से बढ़ जाएगा तभी। ठीक है, तो ये जो इम्पोर्टेंट बात है, जिस जो न्यूज़ है इसको आपको जानना ज़्यादा जरूरी है जो केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाई करते हैं।